नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल TARGET 1 पे। मैं हूं अमृता और आज इस टॉपिक पे हम चर्चा करने जा रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उन स्टूडेंट्स के लिए जो जा रहे हैं CTET या फिर UPTET का एग्ज़ाम देने के लिए। आपको पता होगा कि CTET का एग्ज़ाम बस 28 तारीख को होने ही वाले हैं और जो UPTET के एग्ज़ाम्स हैं उनके फॉर्म भरने की डेट जस्ट आने ही वाली है। तो आपको प्रिपेयर्ड रहना है अपने एग्ज़ाम्स को लेकर के और स्पेशली सिलेबस को लेकर के कि कौन सा सेक्शन जो आपका स्ट्रॉन्गर होना चाहिए और कौन सा ऐसा सेक्शन है जिस पे आपको कम एफर्ट करना है। ठीक है, हालांकि हर बच्चे की जो मेंटल कैपेबिलिटी है वो अलग-अलग होती है, फिर भी कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपके अंडर कंट्रोल होती है, जो चीज़ आपने प्रीवियसली पढ़ी होती है उनको जस्ट आपको रिवाइज़ करना होता है। ठीक है, तो फिलहाल आज की जो हमारी वीडियो है गाइस वो उन साथियों के लिए है जो सीडीपी के एग्ज़ाम्स में जनरली पिछड़ जाते हैं, ठीक है, या थोड़े कम मार्क्स आते हैं। तो आज हम वो इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे। आप ये कह सकते हैं कि हम वो इम्पोर्टेंट चीज़ें डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, अगर आप भी UPTET या CTET की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर supertet की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ज़रूर जुड़े हमारे YouTube channel TARGET 1 के साथ में अगर आप बेटर स्कोर करना चाहते हैं, क्योंकि हम अपने चैनल पे उन सारे इंपॉर्टेंट चीज़ों को डिस्कस करते हैं जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। और अगर आप हमारे साथ मिलकर डेली PDF STUDY MATERIAL और क्वेश्चन चाहते हैं अकॉर्डिंग टू योर एग्जाम्स और अकॉर्डिंग टू योर सिलेबस, तो ज़रूर जुड़े हमारे telegram channel के साथ में, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये तो थी जेन्युइन इन्फॉर्मेशन आप सभी दोस्तों के लिए। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ। यानी आज की वीडियो का जो एम है, यानी कि आपके टेट एग्जामिनेशन, चाहे आपका UPTET हो, CTET हो, बी टेट हो या फिर एमपी टेट हो, कोई भी एग्जामिनेशन हो टेट से रिलेटेड, ठीक है, तो उन सारे एग्जामिनेशंस में जो सीडीपी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो टॉपिक्स हैं, जो आपके चाइल्ड डेवलपमेंट एंड Pedagogy से रिलेटेड, रिलेटेड इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, जिन्हें पढ़कर आप अपने एग्जाम्स में 25 प्लस स्कोर कर सकते हैं, वो कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो आपको अपने एग्जाम में जाने से पहले पढ़ना ज़रूरी है। तो चलिए वीडियो में आगे की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों, सबसे पहले वो टॉपिक हैं जो आपके चाइल्ड डेवलपमेंट को कवर करते हैं, और ये सारी जो थ्योरीज आप देख रहे हैं ये, या जो ये जो टॉपिक्स आप देख रहे हैं डेवलपमेंट से रिलेटेड, इन सारे टॉपिक्स को आपको थॉरली पढ़ना है। यानी कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिन पे आपको ज़्यादा फोकस करना है, तो आपने, आप अपनी स्क्रीन पे जिन टॉपिक्स को देख, देख रहे हैं, जिन थ्योरीज को देख रहे हैं चाइल्ड डेवलपमेंट से एसोसिएटेड, ये सारी चीज़ें आपके इस कॉन्टेक्स्ट में इंपॉर्टेंट हैं कि आप जब सीडीपी की प्रिपरेशन कर रहे होते हैं तो ये सारी थ्योरीज आपको मार्क्स गेन करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करती है। तो बात करते हैं सबसे पहले थ्योरी के बारे में जो आपको थॉरली पढ़नी है।
पहली थ्योरी है आपकी पियाजे थ्योरी ऑफ कॉग्निटिव डेवलपमेंट। तो ये थ्योरी ऑलरेडी हमने अपने चैनल पे डाली हुई है, अगर आप चाहें तो प्लेलिस्ट में जा करके इस थ्योरी को देख सकते हैं, जहाँ पर आपने इंपॉर्टेंट टर्म्स और कॉन्सेप्ट वहाँ पे टोटली डिस्कस किए हैं। सेकंड है आपका Kohlberg theory of moral development. ये कुल छः स्टेप्स में है, ठीक है, और तीन जो स्तर है इसके प्री प्री कन्वेंशनल, कन्वेंशनल और पोस्ट कन्वेंशनल। तो सारे जो लेवल्स है इसमें आपके पूरे छः स्तरों को पढ़ना है उसके एग्जाम्पल के साथ साथ, और आप अपनी लाइफ में कोलबर्ग की थ्योरी को किस तरीके से अप्लाई करते हैं, इन सारी चीज़ों को भी आपको देखना है। अगली जो थ्योरी है वो है वाइगोत्स्की की थ्योरी, और जो सोशल कल्चर डेवलपमेंट से रिलेटेड है। तो वाइगोत्स्की की थ्योरी आपको पता है बेसिकली ये भाषा पे फोकस करती है, यानी कि भाषा पहले आई और थॉट प्रोसेस बाद में आया। ये पियाजे के जो थॉट है उससे थोड़ा सा हटकर इनका थॉट था, और दोनों के बीच में अगर आप कंपेयर करते हैं तो पियाजे ज़्यादा फोकस करते हैं कॉग्निटिव डेवलपमेंट की तरफ, जबकि जो वाइगोत्स्की है ज़्यादातर फोकस करते हैं सोशल और कल्चरल डेवलपमेंट की तरफ, ठीक है। ये क्या क्या चीज़ें हैं और आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, इसलिए इन चीज़ों को हम आगे चल के अपनी वीडियो में डिस्कस करेंगे अपने चैनल पे, ठीक है। Next is that Freud theory of psychosexual development. तो ये थ्योरी इसलिए इंपॉर्टेंट है गाइस क्योंकि ये जो है आपके कई सारे टॉपिक कवर करती है और आपके खुद के, यानी कि जो जो खुद की लाइफ है या आप अपने आस आस पास में अगर छोटे बच्चे देखते हैं, उनको डेवलप होते हुए देखते हैं, तो आप इसको कंपेयर कर सकते हैं उन बच्चों के साथ में। हालांकि पियाजे थ्योरी भी आप कंपेयर कर सकते हैं। तो जो फ्रूड की थ्योरी है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उस आस्पेक्ट में, ठीक है। नेक्स्ट है चॉम्स्की की थ्योरी, ठीक है। नॉम चॉम्स्की जो बहुत ही बड़े बड़ी कॉन्सेप्ट उन्होंने दिया था। छोटे बच्चों की जब लैंग्वेज डेवलपमेंट होती है तो छोटे बच्चे जब दो शब्द का यानी कि फोनेम्स और मॉर्फीम्स जब यूज़ करते हैं, उस टाइम से जब उनकी डेवलपमेंट होती है, जब वो सेंटेंस सीखते हैं, तो ये सारी सारी डेवलपमेंट के बारे में कि बच्चा जो जो लैंग्वेज यूज़ करता है वो उसका मीनिंगलेस ना हो करके मीनिंगफुल सेंटेंस वो हमारे तक डिलीवर करता है। ये बात अलग है कि हमारी और उनकी ग्रामर में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। बच्चा जब आपको कहता है पानी, पानी को ज़्यादातर बच्चे आपको थोड़ा सा फनी लगेगा, ज़्यादातर बच्चे जो पानी को मम प्रोनाउंस करते हैं कि मम दो, ठीक है। तो मम मीन्स उनके लिए पानी है, लेकिन आपके लिए मम का मतलब क्या है, यूजलेस वर्ड, ठीक है। तो बच्चे का खुद का गाइस हम इन चीज़ों को यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं करेंगे, हम सिर्फ ये बता रहे हैं कि कौन सा जो सेक्शन है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Last is behaviouristic theory of linguistic development. तो बिहेवियरिस्टिक थ्योरी जो है गाइस, हालांकि अगर आप देखें तो कॉग्निटिविस्टिक थ्योरी, बिहेवियरिस्टिक थ्योरी, ठीक है, और जो है आपकी कोलबर्ग की थ्योरी, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कंस्ट्रक्टिविज्म भी आपको पढ़ना है, लेकिन फ़िलहाल फ़िलहाल अगर आप मार्क्स अच्छा स्कोर करना चाहते हैं अपने एग्जामिनेशंस में तो आपके लिए बिहेवियरिस्टिक थ्योरी जानना बेहद बेहद ही ज़रूरी है, क्योंकि यहीं से आपके ज़्यादातर क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में देखने को मिलते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आप तो दोस्तों वो थ्योरीज, वो लर्निंग थ्योरीज जो आपके टेट एग्जामिनेशंस के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आपका UPTET हो, CTET हो या फिर supertet हो या फिर किसी भी अदर स्टेट टेट के एग्जामिनेशंस हो, ठीक है। तो जनरली आपको छः जो थ्योरीज है उनको अच्छे तरीके से थॉरली पढ़ना है। थॉरली पढ़ने का मतलब क्या, आपको ये सारी थ्योरीज तो पढ़नी ही है बेसिकली, लेकिन जो सेकंड थिंग है आपके लिए इंपॉर्टेंट कि आपकी इन थ्योरीज के साथ साथ क्या क्वेश्चन बनते हैं, क्या इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो आपको इस थ्योरी के रिगार्डिंग पढ़नी है, ठीक है। तो उन सारे कॉन्टेक्स्ट में हम बातें करेंगे अपने चैनल पे, ठीक है। नेक्स्ट इज दैट गाइस कि कौन कौन सी थ्योरी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो पहली है Pavlov theory of classical conditioning, ठीक है। थ्योरी में कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। अगर आपको थ्योरी थोड़ी सी टिपिकल लगती है और कौन कौन से क्वेश्चन यहाँ से इंपॉर्टेंट है आप जानना चाहते हैं, तो हमारी चैनल पे जाकर प्ले लिस्ट में देखिए पेवलॉव की थ्योरी, हमने उन सारे छोटे छोटे टर्म्स के ऊपर भी चर्चा करी है जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। Second is Skinner theory of operant conditioning. तो स्किनर की जो थ्योरी है ऑपरेंट कंडीशनिंग की, वो भी हमने ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करी और कौन से क्वेश्चन यहाँ से आते हैं। तो स्किनर की थ्योरी आपको पढ़नी है। इसका नाम ऑपरेंट कंडीशनिंग क्यों पड़ा, कौन सा एनिमल यूज्ड हुआ, ये आपको इन सारी थ्योरीज के बारे में पढ़ना है। यानी कौन से एनिमल पे किया गया था एक्सपेरिमेंट, किस साइकोलॉजिस्ट ने किया था, क्या डेट थी, वो साइकोलॉजिस्ट कहाँ के रहने वाले थे, ठीक है। और बेसिकली जो उनका एक्सपेरिमेंट था वो आ, किस चीज़ को लेकर के था, ठीक है। यानी कि बिहेवियरिस्टिक थ्योरी को सपोर्ट कर रहा है, कॉग्निटिविस्टिक थ्योरी को सपोर्ट कर रहा है, किस चीज़ को सपोर्ट कर रहा है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। बेहद ही इंपॉर्टेंट है वो टॉपिक जो हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। Next is Thorndike theory of connectionism, जिसे हम प्रयास या त्रुटि का सिद्धांत कहते हैं। कई सारे नाम इसके, ठीक है, ऐसा थ्योरी भी नाम है। तो ये सारी चीज़ों को आपको डिस्कस करना है इन सारी थ्योरी के रिगार्डिंग, यानी कि इस थ्योरी के कितने उपनाम हैं, ठीक है, किस किस नाम से बुलाया जाता है। तो ये सारी आपको थ्योरीज के बारे में पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है। Insight theory, insight learning theory, ये भी आपको पढ़ना है, ठीक है। सूझ का सिद्धांत जो चिंपैंजी सुल्तान के ऊपर किया गया था, ठीक है, और तीन स्तरों में किया गया था। बेसिकली लोग दो ही जानते हैं, लेकिन तीन स्तर थे। और कौन से वो स्तर थे, जब हम इनसाइट थ्योरी जब लेकर आएंगे अपने चैनल पे तो आप वहाँ पे डिटेल में देख सकते हैं। Next is Maslow theory of hierarchy of need, यानी कि इसे हिंदी में मांग का सिद्धांत भी कहा जाता है, जो कि एक पिरामिड के शेप में मैस्लो ने प्रोवाइड किया गया था, ने प्रोवाइड किया था, ठीक है। तो ये भी ये भी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। कितने स्तर होते हैं मैस्लो के थ्योरी के, ठीक है, और हर स्तर पे एग्जाम्पल देकर दे देकर हमें बताना है कि किस तरीके से बच्चा जो है उसकी मांग जब डेवलप करती है तो बच्चे की पर्सनालिटी किस तरीके से और बढ़ती है। इन सारी चीज़ों पे हमें बात करनी है, जो कि आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है Bandura theory of social learning. Bandura ने जो अपनी बोबो डॉल के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया था दो पार्ट्स में, एक बच्चे ने वॉलेंस देखा और एक बच्चे ने पीसफुल बिहेवियर देखा, ठीक है।
तो ये सारी चीज़ें क्या है गाइस, ये इंपॉर्टेंट थ्योरीज हैं, आपको इनमें से क्या पढ़ना है हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, यानी कि आपको ये पढ़ना है कि कौन से साइकोलॉजिस्ट हैं इससे इम्पोर्टेंट है, ठीक है, कौन से साइकोलॉजिस्ट ने इसे परफॉर्म किया था, डेट क्या थी, मतलब सन क्या था, ठीक है, और किस एनिमल पे किया गया था, और कौन से, अ, कौन से वाद को सपोर्ट करा है, यानी कि बिहेवियरिज्म है, ठीक है, या फिर कॉग्निटिविज्म है, कॉग्निटिविस्टिक यहाँ पे शो हो रहा है बिहेवियर, या फिर कंस्ट्रक्टिविज्म दिखाई दे रहा है। तो इस, इन हर एस्पेक्ट को आपको देखना है कि जो थ्योरी है वो बेसिकली किसको सपोर्ट कर रही है, ठीक है, कंक्लूजन क्या निकल कर आता है, क्या उसके उपनाम है, और क्या-क्या अलग जो है, मतलब थ्योरी के भी सब जो पार्ट होते हैं उन सारी चीज़ों को आपको देखना है। अगर आप इतनी चीज़ों को थॉरलो, थॉरली तैयार कर लेते हैं दोस्तों, तो आप इजीली ये जो सेक्शन है आपका पक्का। इसके अलावा आपको कुछ भी एक्स्ट्रा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर आप, अ, अगर आप इन चीज़ों को अगर आप थॉरली पढ़ लेते हैं तो आपको बाहर से कोई क्वेश्चन नहीं मिलेंगे, सब यहीं से मिलने वाले हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपकी इंटेलिजेंस थ्योरीज, और इंटेलिजेंस थ्योरी में सबसे पहले आपको बीने के बारे में पढ़ना है, ठीक है। बीने और स्टर्नबर्ग, ये जो इंपॉर्टेंट जो नाम हम यहाँ पे बता रहे हैं कि बीने और स्टर्नबर्ग, ठीक है, ज़्यादातर क्वेश्चन आपके यहीं से आते हैं, ठीक है। और जो नेक्स्ट है गिलफोर्ड का जो है यहाँ से बहुत कम पूछा जाता है, और स्पीयरमैन का भी जो बहुत कम पूछा जाता है। बस आपसे ये पूछा जाएगा कि जो दो फैक्टर जो है, हैं स्पीयरमैन के वो क्या-क्या है, यानी एस फैक्टर है जो स्पेसिफिक फैक्टर है, ठीक है, और जी फैक्टर है, और जनरल फैक्टर, एस और जी फैक्टर, यानी कि एस और जी फैक्टर है, यहाँ पे दो फैक्टर उन्होंने नाम दिया था, ठीक है। बाद में उन्होंने इसे ट्राई आर्किक थ्योरी भी, अ, में, अ, सॉरी, बाद में उन्होंने तीन फैक्टर टर्म दिए थे, तो ये भी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो इंटेलिजेंस थ्योरी में कौन-कौन सी थ्योरीज, अ, थ्योरीज इंपॉर्टेंट है, पहली है बिने बाई फैक्टर थ्योरी, ठीक है, और दूसरी है स्पीयरमैन टू फैक्टर थ्योरी, तीसरी है स्टर्नबर्ग ट्राई आर्किक थ्योरी, और चौथी है थॉर्नडाइक मल्टी फैक्टर थ्योरी, और नेक्स्ट है Thurstone theory of primary mental abilities, और नेक्स्ट है Gardner theory of multiple intelligences, और लास्ट है आपकी Guilford structure of intellectual theory, ठीक है, इंटेलेक्ट थ्योरी। तो ये सारी थ्योरीज हैं आपको याद करनी है, ठीक है। क्या याद करना है, कौन से साइकोलॉजिस्ट ने इसे प्रपोज किया था, ठीक है, और डेट क्या थी, साइकोलॉजिस्ट का बैकग्राउंड यानी कि कहाँ को वो बिलोंग करते हैं, ठीक है, जैसे थॉर्नडाइक अमेरिका के हैं, ठीक है, रशिया के भी आते हैं, पैवलोव जो है, तो इस तरीके से जो उनका बैकग्राउंड है उसे भी आपको पढ़ना है थोड़ा थोड़ा कि वो थे क्या, ठीक है। तो ये सारी चीज़ आपको देखनी है। और बेसिकली आपको थ्योरी के जो चरण हैं और जो उपनाम है ये भी आपको देखना है। और सबसे पहले जो टर्म है इंटेलिजेंस किसने दिया था ये भी पूछा जाता है, और जो थ्योरीज हैं वो किस तरीके से आगे बढ़े, यानी सबसे पहले जो इंटेलिजेंस की थ्योरी थी वो किसने दी थी, और मॉडर्न जो इंटेलिजेंस की थ्योरी है वो किसने दी थी, ये सारी चीज़ें आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
नेक्स्ट जो है जहाँ से कई सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इवैल्यूएशन यानी कि मूल्यांकन, ठीक है। तो मूल्यांकन में से जो इम्पोर्टेंट पार्ट है वो है objectives and principle of assessment, ये आपको पढ़ना है। असेसमेंट फॉर लर्निंग ये भी पढ़ना है, असेसमेंट ऑफ लर्निंग ये भी पढ़ना है, असेसमेंट एज लर्निंग इसे भी फोकस करना है, यानी कि जो आपका फॉर्म फॉर्मेटिव असेसमेंट होता है, समेटिव असेसमेंट होता है, यूनिट टेस्ट होते हैं, क्लास टेस्ट होते हैं, ठीक है, इन सारी चीज़ों को आपको यहाँ पे डिटेल में पढ़ना है। एनआरटी क्या होती है, सीआरटी क्या होती है, ठीक है, एक्शन रिसर्च क्या होती है, तो इन सारी चीज़ों को आपको डिटेल में पढ़ना है, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है, जहाँ से कई सारे क्वेश्चन, आज तक कोई ऐसा एग्जाम नहीं हुआ जहाँ से क्वेश्चन सीसीई के ऊपर ना आया हो, ठीक है। तो सीसीई आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है, इसे आपको पढ़ना ही पढ़ना है। अगर आप इसे भी छोड़ देते हैं तो आप, आप सीसीई को ज़रूर पढ़ें। मैं तो कहती हूँ सबसे पहले आपको सीसीई को तैयार करना है, क्योंकि सारे एग्जाम, चाहे आपका UPTET हो, supertet हो, एस TET हो, ठीक है, मतलब UPTET हो, CTET हो, एस TET हो, सभी में सीसीई से क्वेश्चन आया है, तो इसे आपको तैयार करना है, ठीक है, और मूल्यांकन को पक्का तैयार करना है, ठीक है। तो ये था आपका एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट असेसमेंट और इवैल्यूएशन का सेक्शन, ठीक है, जो आपके, जो आपको तैयार करना है। अब बात करते हैं साइकोलॉजी के कॉन्सेप्ट के बारे में। तो जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जिसे आपको जिसे आपको तैयार करना है, ठीक है, तो कॉन्सेप्ट ऑफ साइकोलॉजी में से आपको तैयार करना है सबसे पहले मोटिवेशन का कॉन्सेप्ट, यानी मोटिवेशन क्या होता है, कितने टाइप्स का होता है, किस मनोवैज्ञानिक ने सबसे पहले मोटिवेशन का टर्म दिया था, कौन से सन में दिया था, साइकोलॉजिस्ट का बैकग्राउंड क्या है, और मोटिवेशन से जुड़ी जो जुड़ी थ्योरीज हैं वो क्या-क्या है, ठीक है। और एग्जाम्पल की सहायता से मैंने हमेशा कहा है आपको, आप कोई भी थ्योरी पढ़ें, चाहे स्किनर की पढ़ें, थॉर्नडाइक की पढ़ें, कोलबर्ग की पढ़ें, लेकिन उसे आपको अपने पर्सपेक्टिव से भी देखना है कि वो थ्योरी, थ्योरी अगर हमारे आसपास में हम देख रहे हैं तो थ्योरी कहाँ कहाँ अप्लाई हो रही है, ठीक है। अगर आप इस तरीके से थ्योरीज को पढ़ते हैं तो थ्योरीज आपके बिहेवियर में आ जाती है और आपको याद हो जाता है कि हाँ, ये जो, ये जो एक्शन जो मैं अपने आसपास देख रहा हूँ या देख रही हूँ, ये थॉर्नडाइक की थ्योरी पे बेस्ड है, ठीक है। तो मैंने पहले भी कहा और अब भी कह रही हूँ कि हर थ्योरी को आप अपने पर्सपेक्टिव से देखिए, ठीक है। नेक्स्ट है एटीट्यूड तैयार करना है। तो एटीट्यूड से हालाँकि ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, लेकिन हाँ दो साल तीन साल में आपको एक प्रश्न एटीट्यूड पे भी दिख जाता है, ठीक है, एटीट्यूड और एप्टीट्यूड पे। नेक्स्ट है इसकी relationship between cognition and emotion, बहुत बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और बेसिकली जो इमोशन है, ठीक है, जैसे मैकडूगल के हैं, मैकडूगल के ऊपर जो क्वेश्चन है वो आता है कई सारे, ठीक है। तो जो चौदह उन्होंने बता रखे हैं शील गुड, उनके बारे में भी पूछा जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको प्रिपेयर करनी है, आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, जो अदर टॉपिक्स हैं जो आपको तैयार करने हैं, तो जो तैयार करना है वो है फॉर्मल एंड नॉन फॉर्मल इन जो एजुकेशन है वो, ठीक है। और ये जब भी आप पढ़ते हैं तो एग्जाम्पल के साथ में पढ़ना है, यानी कि स्कूल में जब आप पढ़ रहे हैं तो फॉर्मल हुआ, ठीक है, डिस्टेंट एजुकेशन से पढ़ रहे हैं तो आपका नॉन इनफॉर्मल हुआ, ठीक है, म्यूज़िक म्यूज़िक और एक्स्ट्रा चीज़ें जो आप अटेंड कर रहे हैं तो नॉन नॉन फॉर्मल में वो आ जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। ब्लूम्स टेक्सोनॉमी ऑफ एजुकेशनल, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस, बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट। और कई सारे आप क्वेश्चन हैं जो आपके stet में देखेंगे, UPTET में देखेंगे, ctet में देखेंगे। तो ये जो आपका हिस्सा है यानी कि जो ब्लूम्स टेक्सोनॉमी है ये बेहद ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसको सबसे पहले आपको तैयार करना है, ठीक है। यहाँ से हालांकि क्वेश्चन बहुत कम पूछे जाते हैं, फॉर्मल एंड नॉन फॉर्मल, लेकिन एक आधा क्वेश्चन आपको यहाँ से भी देखने को मिलते हैं, तो ये भी आपको इक्वली प्रिपेयर करना है। नेक्स्ट इज कर्ट लेविन की थ्योरी, कर्ट लेविन की लाइफ स्पेस थ्योरी। हालांकि इस पे वीडियो हमने अपने, हमने अपने चैनल पे अपलोड नहीं किया है, लेकिन हालांकि आते हुए टाइम में जैसे इसकी डिमांड आ रही है, यानी कि दस साल पे या पाँच साल पे आपको क्वेश्चन यहाँ से दिख जाएंगे, तो ये भी आप प्रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। और इससे रिलेटेड वीडियो आप अपने, आप हमारे चैनल पे ज़रूर देखेंगे आगे चल करके। नेक्स्ट है gender bias and and its eradication. तो जेंडर बायसनेस आपका फिफ्टी परसेंट इंपॉर्टेंट एरिया कवर करता है, यानी कि आपके सीडीपी में जो ज़्यादातर क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, जेंडर बायस से एक दो क्वेश्चन आपको ज़रूर मिल ही जाते हैं, यानी कि जेंडर क्या होता है, जेंडर इंपॉर्टेंट किस लिए है। आपकी CTET में तो कई बार पूछा भी जा चुका है कि जेंडर होता क्या एग्जैक्टली, ठीक है, और आप किस कैटेगरी, किस बेसिस पे आप इसे कैटेगराइज करेंगे। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ, आ सकता है कि जेंडर बायसनेस आप ख़त्म कैसे करें और क्या-क्या जो हैबिट्स हैं जिनके बेसिस पे आप कैटेगराइज कर सकते हैं या देख सकते हैं कि हाँ यहाँ पे जेंडर बायसनेस होती है। जैसे कि गर्ल्स को कहा जाता है कि आप डांस सीखिए, म्यूज़िक सीखिए, और बॉयज़ से कहा जाता है कि आप मैथ्स पढ़िए, इंजीनियरिंग पढ़िए। ऐसा जो होता है इस टाइप का बिहेवियर ये शो करता है जेंडर बायसनेस को। तो ये भी चीज़ आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है गाइस, हमने फ़िलहाल यहाँ पे डिस्कस कर लें कि कौन-कौन से आपके लिए टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब, अब हम बात करेंगे कि किस तरीके से आप चाइल्ड डेवलप, डेवलपमेंट में ज़्यादातर मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। तो क्या-क्या वो टिप्स हैं जो आपको अप्लाई करनी है अपनी डे टू डे लाइफ की प्रिपरेशन में। सबसे पहला गाइस जो इम्पोर्टेंट स्टेप है दैट इज़ प्रैक्टिस और attempt child development and pedagogy mock test. Mock test आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो, आप अपने एनटीपीसी का एग्जाम देख लें, ठीक है, stet का देख लें, UPTET का देख लें, ctet का देख लें। Mock test is always beneficial for you in every exam. तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि मॉक टेस्ट अटैम्प्ट करनी है। अगर आप दस प्रिपेयर कर लेते हैं तो मिनिमम आपको दस तैयार ही करने हैं, ठीक है, मैं चाहे आपका कोई भी एग्जाम हो, लेकिन अगर आप मैक्सिमम आपकी जितनी कैपेबिलिटी है आप उतना मॉक टेस्ट तैयार करिए। मॉक टेस्ट का फ़ायदा क्या होता है कि आपको पता चलता है कि किस लेवल के क्वेश्चन आपके एग्जाम से पूछे जाते हैं, और कई कई बार ऐसा होता है कि इन्हीं मॉक टेस्ट में से कई सारे से क्वेश्चन जो डायरेक्टली आपके एग्जाम्स में आ जाते हैं। तो ये ये आप बेनिफिट होता है मॉक टेस्ट सॉल्व करने का। सेकेंड, सेकेंड जो इंपॉर्टेंट टिप है दैट इज़ गाइस कि revise previous year question paper. जब आप अपना क्वेश्चन पेपर प्रीवियस ईयर का प्रिपेयर करते हैं, उसको एनालाइज करते हैं। सबसे पहला बात कि जब आप प्रीवियस ईयर पेपर देखते हैं तो उसको एनालाइज कीजिए कि कौन सा जो सेक्शन है वहाँ से कई सारे क्वेश्चन आए आपके एग्जाम में, ठीक है। जैसे सीडीपी का ही है, आपने देखा कि बंडूरा की थ्योरी पूछी जा रही है, ठीक है, तो वहाँ पे आप एक एक टेबल नुमा स्ट्रक्चर बना लें, ठीक है, और वहाँ पे लिख लें कि 2018 में कहाँ से क्वेश्चन आया था, 2019 में कहाँ से क्वेश्चन आया था। तो इस टाइप की जब आप टेबुलर प्रेजेंटेशन अपने लिए बना लेते हैं तो इसका ये फ़ायदा होता है कि आप एक तरीके से समझ जाते हैं कि हाँ ये हिस्सा इंपॉर्टेंट है और यहीं से आपके क्वेश्चन पूछे जाने हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट इज़ दैट गाइज कि जो पैटर्न है वो आपका पता चल जाता है कि किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और कौन सा ऐसा क्वेश्चन है जो लगातार रिपीट हो रहा है, तो उन चीज़ों को वो वो चीज़ें आपके प्रैक्टिस में आ जाएंगी। तो इसलिए बेहद ही इंपॉर्टेंट होता है प्रीवियस ईयर पेपर को सॉल्व करना, ठीक है। नेक्स्ट है फोकस, फोकस जो थिंकर या आइडियोलॉजी है थ्योरीज की, वो भी आपको आपको उन पर फोकस करना है। जैसे कि चाइल्ड डेवलपमेंट का जो सेक्शन है वहाँ पे जो थॉट थे या जो थ्योरीज है उन पे कई सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, तो थॉट बेस्ड जो क्वेश्चन है उनको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। जैसे कि जो थॉर्नडाइक की थ्योरी है वो किसी कंडीशन में अप्लाई करी जाएगी तो वो उस कंडीशन पे बेस्ड जो थॉर्नडाइक की थ्योरी है वो किस किस लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इस तरीके से आपको देखना है। यानी कि थॉट बेस्ड जो क्वेश्चन है उन्हें पक्का आप लोग को सॉल्व करना है, जहाँ पे आपको अपना इंटेलिजेंस अप्लाई करना पड़े, ठीक है। ऐसा नहीं कि बस आप एग्जाम में रट के चले गए और उन्हें लिख दिया, तो इस तरीके से कुछ क्वेश्चन फंस जाते हैं। जब आप रट के जाते हैं ना तो क्वेश्चन फंस जाते हैं। इसलिए हमने आप, आपसे कहा कि जो थॉट बेस्ड जो क्वेश्चन है इसे भी आपको सॉल्व करना है, ठीक है। लास्ट है, सबसे बड़ी टिप यह है गाइस कि क्योंकि आपके UPTET और CTET में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इसलिए आपको सारे के सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं जो कि आपको दिला सकते हैं मैक्सिमम क्वेश्चन। फॉर एग्जांपल आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता और आपके पास अगर चार ऑप्शंस दिए होते हैं तो आप इनमें से किसी भी क्वेश्चन पे अगर टिक कर देते हैं और अगर क्वेश्चन सही हो जाता है तो आपको यहाँ से एक जो मार्क्स है वो मिल जाते हैं प्लस, ठीक है। तो आपको हर क्वेश्चन अटैम्प्ट करना है। और सेकेंड थिंग इज़ दैट कि क्योंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो आपके लिए बेनिफिशियल पॉइंट है, क्योंकि आगे चल कर के ये बिल्कुल भी इम्पॉर्टेंट नहीं है कि आगे चल कर के भी नेगेटिव मार्किंग नहीं आए, हो सकता है कि नेगेटिव मार्किंग आ जाए आपके एग्जामिनेशंस में, ठीक है। क्योंकि जिस तरीके से शिक्षा नीति बदल रही है तो ये प्रमोट कर रहा है जो शिक्षक की जो जॉब है वो थोड़ी सी और टिपिकल होने वाली है, ठीक है। तो अगर आपके सामने अभी नेगेटिव मार्किंग नहीं आ रही है क्वेश्चन पेपर में तो इसे आपको ध्यान में रखना है, ये बेनिफिशियल पॉइंट है आप सभी के लिए, प्लस पॉइंट है। तो जितने भी आपके सामने क्वेश्चन आते हैं सबको अटैम्प्ट करना है, ठीक है। तो ये थी इंपॉर्टेंट टिप्स आप सभी के UPTET या CTET का अगर आप एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं बेसिकली हमने आज बात करी सीडीपी के सेक्शन की। तो ये जो टिप्स आपने देखे अपनी स्क्रीन पे, ये आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। तो जितने भी हमने यहाँ पे इंपॉर्टेंट टॉपिक बताए, उसको अगर अगर आप प्रिपेयर कर लेते हैं तो काफ़ी ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं अपने एग्जाम्स में, ठीक है। और दोस्तों ये है हमारे telegram channel का डिस्क्रिप्शन और जिसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो अगर आप हमारे telegram channel से जुड़ते हैं तो आपको फ़ायदा ये होने वाला है कि आपको डेली PDF मिलते हैं, प्लस जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो कि एक्सपेक्टेड है कि हो सकता है कि आपके आपके एग्जामिनेशंस में देखने को मिले, ऐसे क्वेश्चन हम अपने चैनल्स पे डेली अपलोड करते हैं। तो आप उन क्वेश्चन को सॉल्व करके एक तो अपना कॉन्सेप्ट प्रिपेयर कर लेते हैं। दूसरी चीज़ ये फ़ायदा होता है कि जब आप क्वेश्चन अटैम्प्ट करते हैं तो आपके पास एक बेस तैयार हो जाता है कि हाँ इस क्वेश्चन का ये सही आंसर है। भले ही आप गलत ही अटैम्प्ट करते हैं, गलत चीज़ें और ज़्यादा आपको सीखने के लिए प्रमोट करती हैं, ठीक है। नेक्स्ट फ़ायदा यह है कि डेली आपको STUDY MATERIAL मिलते हैं, तो ये STUDY MATERIAL आपके नोट्स बनाने की जो हैबिट है उससे आपको थोड़ा सा रिलीफ दिलाते हैं कि जब आपके पास ढेर सारे नोट्स होते हैं, आप प्रिपेयर कर लेते हैं, तो at at the time of examination आप याद नहीं कर पाते कि क्या चीज़ें पढ़नी है क्या नहीं। पर जब आप telegram channel से अटैच होते हैं तो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं वो आपके पास रिटर्न होते हैं ऑलरेडी। आपको वहाँ पे ना पेन यूज़ करना है ना पेपर यूज़ करना है, जस्ट आपको मोबाइल को स्लाइड करना है और जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो आप सभी के सामने है। तो ये हेल्पफुल होता है, ये फ़ायदा होता है किसी भी telegram channel से अटैच होने का। तो हमारे टे-, telegram channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ पे क्लिक करके आप अटैच हो सकते हैं हमारे telegram channel से। दूसरी चीज़ कि अगर आपने कभी टेलीग्राम यूज़ नहीं किया है तो आपको करना ये है कि आप जस्ट प्ले स्टोर में जाएं और प्ले स्टोर में जा कर के एक आपको आइकन दिखेगा कुछ इस टाइप का, ठीक है। और यहाँ पे ये फिरोज़ी कलर का आइकन है और इस पे वाइट कलर का एरो का शेप है कुछ इस टाइप का। तो इस आइकॉन पे, इस आइकॉन वाला जो एप्लीकेशन है वो आपको इंस्टॉल करनी है। यहाँ पे अपना अकाउंट बनाना है। अकाउंट बनाने के बाद आपको क्लिक करना है हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पे, जो आपको ले जाएगा हमारे telegram channel पे, जहाँ पर ऐड होकर के आप डेली STUDY MATERIAL, PDF और क्वेश्चन ले सकते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप आप सभी को हेल्पफुल लगी होगी। और फिर भी कोई डाउट होता है जो आपका इस टॉपिक से रिलेटेड या कोई भी ऐसी थ्योरी है जो आपको थोड़ी सी टिपिकल लगती है, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख करके अपनी जो क्वेरीज है हमसे पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं कुछ और कॉन्सेप्चुअल वीडियोस के साथ में। तब तक के लिए अमृता को दीजिए इजाज़त। Bye bye.